तो दोस्तों, Bigg Boss season 16 में आपने देखा कि गोल्डन बॉयज 25 लाख रुपए फिर से वापस पाने का मौका अपने साथ लेकर आए हैं। अब अपकमिंग एपिसोड में आपने देखा कि यही 25 लाख रुपए पाने का मौका कंटेस्टेंट को मिल भी गया है। लेकिन इस बार भी ऐसे लगता है कि Bigg Boss की इस चाल में फंसकर कंटेस्टेंट जो है पच्चीस लाख रुपए गंवा देने वाले हैं। अब तक Bigg Boss का आधा सीजन जो है वो पूरा हो चुका है और घर के कंटेस्टेंट ट्रॉफी को पाने के लिए मुमकिन कोशिश भी करने को तैयार है और मेकर्स भी इसमें कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं कि घर के कंटेस्टेंट को ज़्यादा से ज़्यादा हार्ड टास्क दिया जाए और घर के कंटेस्टेंट भी ये गवाई हुई प्राइज मनी पाने के लिए जी जान लगा रहे हैं। लेकिन इस टास्क में अगर किसी भी घर वाले को कैप्टनसी चाहिए तो उन्हें वो 25 लाख रुपए गंवाने होंगे। तो इस टास्क में सभी घर वाले पीछे हट जाते हैं तो सुम्बुल अपना नाम लेके आगे बढ़ती है और अपना नाम कैप्टनसी के लिए जाहिर करती है, जो देखकर सभी घर वाले काफी शौक रह जाते हैं। तो यहाँ पर सुम्बुल तौकीर खान 25 लाख रुपए को लात मारकर कैप्टनसी के लिए हाँ कर देती है, जिस पे अर्चना गौतम काफी भड़क जाती है और सुम्बुल से कहती है कि सुम्बुल तेरा फर्ज बनता है कि हमारे 25 लाख रुपए हमें वापस दे और तू तो कल फिर चली जाएगी। तो उस पर सुम्बुल भी भड़क जाती है अर्चना पे और अर्चना से कहती है कि अबे तुम्हारे जेब से थोड़ी गए ना। तो उस पर फिर अर्चना चिल्लाते हुए कहती है कि भाई राजा रानी बनना है तो शक्ल देख के बनिए। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि अर्चना ने सही कहा, किसकी शक्ल को सूट करता है कैप्टन बनना या फिर राजा रानी बनना? कमेंट करके हमें जरूर बताएं और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।